नमस्कार दोस्तों एक शादी सुदा आदमी है उसकी नगबग पाच दस साव पहले शादी हो चुकी है तो उसको पहले से पता चलता है कि उसकी वे भी आभी गुस्सा गरने वाले है या उसकी वे भी कब खुश होती है उसकी वे भी कब नाराज होती है उसको पहले से पता च होता है दोस्तों और आज हम उस पैटन के ऊपर ही बात करने वाले हैं तो चलो फिर शुरू करते हैं कर यत आव्च मार्केट में भी प्राइज जब नीचे आपी है या उपर जाती है ।ब कुछ वाइंट बना कर ऊपर जाती है और अगर हम उस कोईंट को ज्षू kul कर दे तो येपैटन ताया होता है दोस्तों मार्केट यादर भाव का जैसा मूड होता है वो इससे पैटन दे लिए होता है लोगों का ऐसा मानगा है कि जो सूशल वीडिया किताबों के अंदर या किसी वेबसाट के उपर आपको जो पैटन दिखाई देते हैं या सिखाए जाते हैं वही पैटन होते हैं दोस्तों उसके अलावा भी कुछ पैटन होते हैं समझो आज अगर प्राइस उप अगरा बनेगा तो रिजल्ट वहीं देखलेगा जो पहले वाले फैटन का था ज़्यूरी नहीं है कि वह पैटन आपने किताब में पढ़ा हो या उस पैटन का कोई नाम हो जैसे कि हर एक अनेवल का अलग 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 से वोता है आपको expect Him रंद शे छिबन अंग si आ हरोई ह जो आपको चाड के उपर दिख रही है पैटन ऐसी कोई चीज नहीं है इसी ने आपको निकाल कर दे दी और बोला कि यह उगया तो बन गया पैटन मैं आपको एक जमबन देता हूँ चिंद के अंदर एक निडी थी वह चीज के अंदर बहुत माईर थी उसको बहुत बड़े-बड़े किताब मिले थे और वह सामने वालों को एक सेकत के अंदर हराती थी या उसका जो डाव है वो कुछ सेकत के अंदर लगा कर वो जीद जाते थी तो उसके कुछ साइटिस ने एक्स्पिरिमेंट किया कि वह इतना जल्दी किस तरीके से सोचती है और किस तरीके से दाव लगाती है तो उसके दिमा की ओपर कुछ एक्स्पिरिमेंट किया रहा उसके बाद यह रिजल्ट आया कि उसकी बर्जों की जो मेहनत है उसने जो प्रैक्टिस की थी को प्रैक्रिश की वजह से उसकी दिमाग के अंदर पूछ पैटन छे पर अरो जोईसे बनते थे वहीं साही युद्धी अपना ताउन लगाती थी और वह जीच जाती थी मतलब क्या है दोस्तों उसने जो प्रैक्रिस की थी उसके दिमाग के अदर बहुत सारे प्ятьंद बने थे उसको दिमाग उसको भूलता दा कि देखो ए पैटन बनने के बाद इस तरीके से reaction देना है और बिल्कुल उस तरीके से reaction दिना है और एक्सिंटी थी कई उसको पहिले result भी जलते हैं इसलिए वह pattern देखकर वो दाउ लगाती थी और वो आपर जिद जाती थी और इसी तरह stock market में भी pattern बनते हैं और वो pattern हमें practice के साथ दिखाई देते हैं कब market consolidation करेगा, कब ओपर जाएगा कब market नीचे गिरेगा ये pattern हमें practice के साथ दिखाई देते हैं इसी तरह stock market में भी कुछ pattern बनते हैं और वो pattern आमें practice के साम दिखाए देते हैं दोस्तों कितावो में खाली इतना है लिका होता है कि ये देखो ये pattern बन रहा तो इस तरह के से आपर इंट्री लेनी है और ये आपका stop loss है और ये आपका target दे लेकिन दोस्तों मेरा फंडा ये है pattern अगर बनता है पैटन दिख रहा होगा ये pattern भी आपको मालूब है इस pattern के अंदर यहाँ पर आरे साइड आई वरेजन बना है यहाँ पर प्राइस लीचे जाने चाहिए थी लेकिन यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों पैटन फेल हो चुका यहाँ पर सब लोग सेल साइट का सोच रहे होंगे ले यहाँ पर सेल साइड का नजेरिया था सब का आरे साइड का डाइवरेजन भी दिख रहाता है प्राइस नीचे भी गीरी थोड़ा सा करेक्शन भी आया और तुरन सब को ट्रैप किया मतलब यह pattern फेलियर यह दोस्तों जैसे कि आपको सामने head and shoulder दिख रहा होगा head and shoulder का breakout आया प्राइस थोड़ी सी उपर गई और यहाँ पर pattern फेड हो चुका है दोस्तों और उसके बाद देखो किस तरीके से connection आया मतलब यहाँ पर सब बाय का सोच रहे थे यहाँ पर सेल का सोचने की दिख कोई नहीं था जब सबके stop loss चले गए तब market के अंदर सबसे ज़्यादा गि अगर मार्केट आपके सबसे रियाक्शन नहीं देदा है तो चोटा सा एक्जमपल देता हो दोस्तों अभी करेक्शन आया था लोगसभा के चुनाओं के बाद और तब मैंने एक ट्रेड लिया था और वह जो ट्रेड था दोस्तों मैंने इसी दाहा का एक pattern था जो मेरे दिम बनाया था उसके सरी के आपको मैं और भी चार्ट दिखाता हूँ यह देखो दोस्तों यह आपको दूसरा चार्ट दिख रहा है बिल्कुल जो lockdown के अंदर निप्टी ने वो pattern बनाया था यही pattern इस चार्ट के उपर दिख रहा है आपको और एक चार्ट दिखाता हूँ देख के है समर्तन चेंज हो जाता है कभी Congress को कभी BGP को तो इसलिए मैंने एक ही lot buy किया था हो सकता था कि नितिस सर जो है Congress को समर्तन दे दे और बार्केट के अंदर correction आ जाए इसलिए मैंने एक lot buy किया था उसके बाद correction आया ओं correction आने के बाद मैंने वहाँ पर exit भी किया लेकिन न पूट बाई किया था उसका भी loss है तो पूट में के वह बाई करता हो मैं hedge करता हो दोस्तों यहां पर भी घिलान आपको हीजिंग दीक रही है और यह दो नौट के ऊपर वहाँ प्रॉपिट है दोस्तों यह बहुत ही आच्छा प्रॉपिटी इसके अंदर में लगबग 1,000 ौटALLY के रह Carolina, इसके प्रॉपिए वही है 50% का प्रॉपिट हमें यहां पर दीकरा है दोस्तों किस तरीके से मैंने वो पैटन को जरूपिट हो वहता ओर वे प्रॉन हमें वहां पर environmental issues तो दोस्तों पियर के अंदर किसी तरीKapi came संबना था मेरे पास example था जिब लॉक्टाउ पैटन कब दिखाई देंगे जब आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे जैसे के विन आपको चाइना की लेडी का उधारन दिया था उसकी दिमा क्या अंदर भी बहुत सारे पैटन थे ओपैटन उसको जब दिख्टे थे तब वह अपना डिश्चन लेती थे द बुक्ता उजेंगे बात